नमस्कार, Study zone में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको उत्तर प्रदेश करंट अफेयर्स से रिलेटेड क्वेश्चंस कराऊँगी, जिसमें फरवरी, मार्च और अप्रैल के क्वेश्चंस इंक्लूड किए गए हैं, जो आपको आने वाले एग्जाम में बहुत हेल्प करेंगे। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट्स में लिखकर ज़रूर बताएँ। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। जल्दी हमारी और भी वीडियोस आने वाली हैं। हमारी नई वीडियोस की अपडेट पाने के लिए Study zone को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, स्वच्छ शक्ति 2018 कहाँ मनाया गया? इसमें आपका आंसर होगा स्वच्छ शक्ति 2018 लखनऊ में मनाया गया। यह स्वच्छ भारत मिशन की ओर अग्रसर एक कदम है। स्वच्छ भारत अभियान प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी द्वारा 2 अक्टूबर 2014 को शुरू किया गया था। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री पोषण मिशन योजना को उत्तर प्रदेश में कहाँ से शुरू किया गया? इसमें आपका आंसर होगा प्रधानमंत्री पोषण मिशन योजना को उत्तर प्रदेश में वाराणसी से शुरू किया गया। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक नई ट्रेन काशी पटना जनशताब्दी एक्सप्रेस वाराणसी और पटना के बीच चलने वाली ट्रेन का उद्घाटन किसने और कहाँ किया? इसमें आपका आंसर होगा इस ट्रेन का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वाराणसी में किया। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री मोदी ने फ्रांसीसी राष्ट्रपति एम्यूनुअल मैक्रोन के 101 मेगावाट के सौर ऊर्जा संयंत्र का उद्घाटन कहाँ किया? इसमें आपका आंसर होगा मोदी जी ने फ्रांसीसी राष्ट्रपति एम्यूनुअल मैक्रोन के 101 मेगावाट के सौर ऊर्जा संयंत्र का उद्घाटन उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर में किया। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने किस पोर्टल की शुरुआत की? इसमें आपका आंसर होगा मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने यूपी में भ्रष्टाचार विरोधी पोर्टल की शुरुआत की। इस पोर्टल का उद्देश्य है किसी भी अधिकारी के खिलाफ कार्रवाई करना जो भ्रष्टाचार में शामिल है या किसी भी स्तर पर इसे प्रोत्साहित कर रहा है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के कितने जिलों में गंगा हरितिमा योजना शुरू की गई है? इसमें आपका आंसर होगा उत्तर प्रदेश के 27 जिलों में गंगा हरितिमा यानी कि गंगा हरियाली योजना शुरू की गई है। यह योजना उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने इलाहाबाद में संगम के तट पर गंगा, यमुना और पौराणिक सरस्वती नदियों के संगम पर शुरू की। इसमें नदी के किनारे से एक किलोमीटर के दायरे तक वृक्षारोपण की जाने वाली योजनाएँ शामिल हैं, जिसका सिर्फ यही उद्देश्य है कि गंगा नदी के जल ग्रहण क्षेत्रों में हरियाली को बढ़ाने और भूमि के क्षरण को नियंत्रित करने का उपाय किया जा सके।
आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण ने कहाँ पर ग्रीन कॉरिडोर बनाने के लिए भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण के साथ हाथ मिलाया है? इसमें आपका आंसर होगा, भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण ने वाराणसी में ग्रीन कॉरिडोर बनाने के लिए भारतीय विमानपत्तन के साथ हाथ मिलाया है। इस ग्रीन कॉरिडोर की लंबाई 16.55 किलोमीटर होगी, जो कि राष्ट्रीय राजमार्ग छप्पन और राष्ट्रीय राजमार्ग उनतीस को कवर करेगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह राज्य जहां हाल ही में देश की सबसे लंबी एलिवेटेड रोड का उद्घाटन किया गया है, कौन सा है? इसमें आपका आंसर होगा, वह राज्य है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद में हिंडोन एलिवेटेड रोड का निर्माण किया गया है। यह सिक्स लेन सड़क है और लगभग 10 किलोमीटर की लंबाई के साथ यह भारत की सबसे लंबी एलिवेटेड रोड है, जो यूपी के राजनगर विस्तार के साथ साथ दिल्ली और गाजियाबाद के बीच की दूरी को कम करेगी। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा संचालित दस्तक अभियान का मुख्य उद्देश्य क्या है? इसमें आपका आंसर होगा, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा संचालित दस्तक अभियान का उद्देश्य है दिमागी बुखार के प्रति जागरूकता। इस अभियान में प्रदेश के पाँच साल से कम उम्र के सभी बच्चों में खून की कमी की जांच, छह माह से पाँच वर्ष तक के गंभीर कुपोषित बच्चों की पहचान और नौ माह से पाँच वर्ष तक के बच्चों को विटामिन ए का घोल दिया जाएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान द्वारा भारत भारती सम्मान 2017 के लिए किसे चयनित किया गया? इसमें आपका आंसर होगा, यूपी हिंदी संस्थान द्वारा भारत भारती सम्मान 2017 के लिए डॉक्टर आनंद प्रकाश दीक्षित को चयनित किया गया है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा पारित यूपी कोका विधेयक का संबंध किससे है? इसमें आपका आंसर होगा, यूपी सरकार द्वारा पारित यूपी कोका विधेयक का संबंध है संगठित अपराध पर लगाम लगाने से। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, रस बनारस संस्कृति महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया है? इसमें आपका आंसर होगा, रस बनारस संस्कृति महोत्सव का आयोजन वाराणसी में किया गया है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, अप्रैल 2018 को एक सौ इक्यावनवां स्थापना दिवस आयोजित करने वाला राज्य उच्च न्यायालय कौन सा है? इसमें आपका आंसर होगा, एक सौ इक्यावनवां स्थापना दिवस आयोजित करने वाला राज्य उच्च न्यायालय इलाहाबाद उच्च न्यायालय है।
वर्ष अठारह सौ सड़सठ में स्थापित इलाहाबाद उच्च न्यायालय भारत में स्थापित होने वाले प्रथम उच्च न्यायालय में से एक है। इलाहाबाद उच्च न्यायालय में 160 न्यायाधीशों की संख्या के साथ भारत का सबसे बड़ा उच्च न्यायालय का दर्जा भी रखता है। ये क्वेश्चंस भी आपसे पूछे जा सकते हैं कि इसमें न्यायाधीशों की संख्या कितनी है, तो वो है 160 और ये भारत का सबसे बड़ा राज्य उच्च न्यायालय है। इलाहाबाद उच्च न्यायालय की लखनऊ में एक स्थायी सर्किट बेंच भी स्थापित है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस सरकार ने मनमानी स्कूली फीस वसूली के खिलाफ आदेश जारी किया है? इसमें आपका आंसर होगा, उत्तर प्रदेश सरकार ने मनमानी स्कूली फीस वसूली के खिलाफ आदेश जारी किया है और इन नियमों का उल्लंघन करने पर पहली बार एक लाख रुपए का जुर्माना लगेगा, दूसरी बार पाँच लाख रुपए का जुर्माना लगेगा और तीसरी बार भी अगर नियमों का उल्लंघन किया गया तो स्कूल की मान्यता रद्द कर दी जाएगी। और इन नियमों के अनुसार निजी स्कूलों को हर साल सात से आठ फीसदी की ज़्यादा फीस वृद्धि करने की परमिशन नहीं है और बारहवीं तक सिर्फ एक बार एडमिशन फीस ली जाएगी। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंद्रह अप्रैल से कितने राज्यों में राज्यांतरिक ई वे बिल शुरू किया जाएगा? इसमें आपका आंसर है, पंद्रह अप्रैल से पाँच राज्यों में राज्यांतरिक ई वे बिल शुरू किया जाएगा। इंट्रा स्टेट ई वे यानी कि इलेक्ट्रॉनिक वे बिल, यानी कि अगर राज्य के भीतर माल की आवाजाही होती है तो आपको ई वे बिल देना पड़ेगा। ये पाँच राज्य हैं जिसमें राज्यांतरिक ई वे बिल पंद्रह अप्रैल से शुरू हो जाएगा, वो है आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, गुजरात, केरल और उत्तर प्रदेश। आपका क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि राज्यांतरिक ई वे बिल शुरू करने वाला पहला राज्य कौन सा है, तो उसमें आपका आंसर होगा कर्नाटक ऐसा पहला राज्य है जिसने एक अप्रैल 2018 से राज्यांतरिक ई वे बिल शुरू किया था। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने पीलीभीत में एकीकृत चीनी परिसर के लिए और दुधवा में बाघ संरक्षण फाउंडेशन के लिए मंजूरी दी है? इसमें आपका आंसर होगा उत्तर प्रदेश राज्य ने पीलीभीत में एकीकृत चीनी परिसर मिल के लिए और दुधवा में बाघ संरक्षण फाउंडेशन के लिए मंजूरी दी है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिया एक्सपो मार्ट में स्मृति ईरानी ने होम एक्सपो इंडिया 2018 का उद्घाटन कहाँ किया? स्मृति ईरानी ने होम एक्सपो इंडिया 2018 का उद्घाटन ग्रेटर नोएडा में किया है। होम एक्सपो इंडिया 2018 का सातवें संस्करण का उद्घाटन किया गया।
आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्मृति ईरानी ने उत्तर प्रदेश में कहाँ पर जीएनएफसी की नीम परियोजना शुरू की है? इसमें आपका आंसर होगा, स्मृति ईरानी ने उत्तर प्रदेश के अमेठी ज़िले में जीएनएफसी की नीम परियोजना शुरू की है। जीएनएफसी की फुल फॉर्म है गुजरात नर्मदा घाटी उर्वरक एवं रसायन लिमिटेड। इस परियोजना के तहत जीएनएफसी उत्तर प्रदेश से 8000 से 10000 मीट्रिक टन नीम के बीज इकट्ठा करने का इरादा रखता है, जिससे ढाई हज़ार गाँवों में एक लाख ग्रामीण महिलाओं के लिए 12 से 15 करोड़ रुपए की अतिरिक्त आय प्रदान करेगा। इससे पहले गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, कर्नाटक और राजस्थान सहित पाँच राज्यों के 60 जिलों में जीएनएफसी 2015 से नीम परियोजना चला रहा है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूपी सरकार ने सरकारी अस्पतालों और अनाथालयों को क्या स्थापित करने का आदेश दिया है? इसमें आपका आंसर होगा, यूपी सरकार ने सरकारी अस्पतालों और अनाथालयों को शिशु स्वागत केंद्र पालना स्थापित करने का आदेश दिया है। इसका उद्देश्य सड़क के किनारों या अन्य स्थानों पर शिशुओं को छोड़ने की समस्या से निपटना है, जो कि बच्चे के जीवन को खतरा पैदा कर सकते हैं। इन सभी केंद्रों में ऐसे शिशुओं की उचित देखभाल करने की व्यवस्था होगी। बच्चों को इधर उधर सड़क के किनारे ना छोड़ा जाए, इसके लिए इन केंद्रों के बाहर एक पालना स्थापित कर दिया जाएगा, ताकि अगर कोई भी किसी मजबूरी वश अपने बच्चे को छोड़ता है तो उस पालने के अंदर उसको छोड़ सकता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, अक्टूबर 2019 तक भारत को खुले में शौच से मुक्त बनाने की दिशा में एक गहन अभियान के हिस्से के रूप में यह पहला प्रशिक्षण शिविर कहाँ लॉन्च किया गया है? इसमें आपका आंसर होगा, यह पहला प्रशिक्षण शिविर उत्तर प्रदेश के झांसी शहर में शुरू किया गया है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक यानी कि नाबार्ड ने 2017-18 में उत्तर प्रदेश को कितने रुपए की सहायता प्रदान की है? नाबार्ड ने 2017-18 में उत्तर प्रदेश को 10,012 करोड़ रुपए की सहायता प्रदान की है। 2018-19 के लिए उत्तर प्रदेश में नाबार्ड की प्राथमिकताएँ ग्रामीण वित्तीय संस्थान और ग्रामीण उद्यम, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में फ़सल अवशेष प्रबंधन, बुंदेलखंड क्षेत्र के लिए विकास योजनाएँ और सिंचाई बुनियादी ढांचे की स्थापना है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय पाक कला संस्थान का उद्घाटन कहाँ किया गया है? इसमें आपका आंसर होगा, भारतीय पाक कला संस्थान का उद्घाटन नोएडा में किया गया है। इसका उद्घाटन पर्यटन राज्य मंत्री के जे अल्फोंस ने किया है।
पर्यटन मंत्रालय द्वारा भारतीय पाक कला संस्थान की स्थापना की गई है। आपका एक और क्वेश्चन बनता है कि भारत में कितने भारतीय पाक कला संस्थान हैं? तो इसमें आपका आंसर होगा, अब तक भारत में सिर्फ़ दो भारतीय पाक कला संस्थान हैं, पहला नोएडा में और दूसरा आंध्र प्रदेश तिरुपति में स्थापित किया गया है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का कौन सा शहर अब वायरलेस हो गया है? इसमें आपका आंसर होगा, उत्तर प्रदेश का वाराणसी शहर अब वायरलेस हो गया। विश्व का सबसे पुराना शहर वाराणसी 16 किलोमीटर से भी ज़्यादा भूमिगत लाइनों के बिछने के कारण अब वायरलेस हो गया है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश की बेगम हमीदा हबीबुल्ला का हाल ही में निधन हुआ है, वे किस क्षेत्र से जुड़ी हुई थी? इसमें आपका आंसर होगा, बेगम हमीदा हबीबुल्ला का संबंध राजनीति के क्षेत्र से था, वह पूर्व राज्यसभा सदस्य भी थी, वह हैदरगढ़ से विधायक भी बनी। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में हुए राज्यसभा चुनाव में भाजपा ने प्रदेश की 10 में से कितनी सीटों पर कब्जा किया? इसमें आपका आंसर होगा, राज्यसभा चुनाव में भाजपा ने उत्तर प्रदेश की 10 में से 9 सीटों पर कब्जा किया, एक सीट समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार जया बच्चन ने जीती। Thank you guys for watching our video. Please subscribe to our channel Study Zone for preparation of upcoming exams. साथ ही नोटिफिकेशन बेल का बटन भी ज़रूर दबाएँ ताकि जब भी नई वीडियो अपलोड हो आपके पास जल्दी से जल्दी पहुँचे। And good luck for your upcoming exams. अब आप हमें Facebook पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे दिया हुआ है। Thank you guys, thank you so much.